हेलो फ्रेंड, आज हम फिर से एक बार बिहार पैरामेडिकल प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए हम क्लास लगातार ले रहे हैं। उसी बीच आज हम फिर दूसरा क्लास लेकर आ चुके हैं जो कि साइंस का होगा। Physics यहाँ पर चल रहा है, दूसरा क्लास आज स्टार्ट कर चुके हैं। दूसरा क्लास में मौसम टॉपिक पर मौसम चैप्टर यहाँ पर चलेगा, जो कि बिहार पैरामेडिकल और पैरामेडिकल डेंटल के लिए दोनों के लिए सेम क्लास है। और यहाँ पर बहुत ही अच्छी टॉपिक के साथ कवर करेंगे पॉइंट टू पॉइंट। फ्रेंड बता दूं कि जो यहाँ पर क्लास छोड़ चुके हो उसको घबराने की जरूरत नहीं है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। साथ ही फ्रेंड प्ले लिस्ट में चले जाइएगा, प्ले लिस्ट में आप लोग को वीडियो मिल जाएगा छूटा हुआ क्लास का। जो क्लास छूट जाएगा प्ले लिस्ट में जाइएगा, प्ले लिस्ट में वीडियो मिल जाएगा, वहाँ पर हम सारे वीडियो अपलोड कर दिए हैं और पिछला वीडियो देख करके क्लास कवर कर सकते हो। तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, सारा क्लास आप लोग को वहाँ से भी मिलता रहेगा। कमेंट करिएगा, लिंक हम आपको भेज देंगे छूटा हुआ क्लास का भी, और आप लोग आसानी से क्लास कर सकते हो। तो फटाफट अपने दोस्तों को जोड़ दीजिए और फटाफट क्लास स्टार्ट कर दीजिए। हम बता दूं आप लोगों को कि क्लास का टाइम बहुत सारे कमेंट कर रहे हैं कि सर क्लास का टाइम बताइए, तो सात पी एम यानी कि सात बजे शाम में लगा रेगुलर क्लास आप लोग को मिल जाएगा। तो सात बजे शाम में अपडेट रहिएगा, प्रत्येक दिन सात बजे शाम में आप लोग को क्लास यहाँ पर अपलोड हो जाएगा वीडियो, और आसानी से क्लास कर सकते हो। जिन कैंडिडेटों को छूट जाएगा फिर से सुन लीजिए, प्ले लिस्ट में वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हो, या कमेंट करिएगा, लिंक हम आपको डाल देंगे, पिछला छूटा हुआ वीडियो का आप लोग कवर कर सकते हो। तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंटों के साथ। तो हम आ चुके हैं चैप्टर पर। चैप्टर मेरा रहेगा मौसम, विराम और गति। मौसम चैप्टर शुरू करेंगे, विराम और गति है तो पहले हम यानी कि गति के बारे में पढ़ेंगे, मौसम के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद एक एक करके सारे टॉपिक को यहाँ पर क्लियर करेंगे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड फटाफट अपना कॉपी कलम निकाल लीजिए और मेरे साथ नोट बनाना शुरू कर दीजिए, या फिर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में अगर जुड़े होंगे तो वहाँ से पीडीएफ भी आसानी से मिल जाएगा। तो चलिए आज का जो पहला मेरा पॉइंट है, टॉपिक है गति, यानी कि मौसम हम लोग किसे कहते हैं, गति किसे कहते हैं, इसको कवर करिए अच्छा से। यदि किसी वस्तु की स्थिति किसी स्थिर वस्तु के सापेक्ष समय के साथ बदलती रहती है तो उसे गति अवस्था में कही जाती है। यानी कि यहाँ पर किसी वस्तु की स्थिति, यानी कि अगर यहाँ पर स्थिर वस्तु के सापेक्ष मान लेते कि यहाँ पर एक पेड़ है, एक पेड़ है और एक यहाँ पर ट्रेन गाड़ी यहाँ पर जा रही है, मान लेते हैं यहाँ पर एक गाड़ी जा रही है, तो ये गाड़ी इस वस्तु के सापेक्ष क्या करता है, अपना स्थान बदल रहा है। कभी मान लेते हैं कि यहाँ पर एक खंभा है, पोल है, और एक गाड़ी यहाँ से जो चल रही है, ये गाड़ी यहाँ पर है, कुछ देर के बाद क्या होगा, इस पोल को क्रॉस करके इस साइड ये गाड़ी चली आएगी। यानी कि इस वस्तु के सापेक्ष ये स्थिर वस्तु है, ये चल रही है वस्तु, इस स्थिर वस्तु के सापेक्ष अपना स्थान क्या हुआ, बदलकर यहाँ पर चली आई। इसका मतलब है कि इस वस्तु को हम लोग क्या कहेंगे, मौसम में है, यानी कि गति में है। समझ गए होंगे। जैसे यहाँ पर समझ सकते हो, चलती ट्रेन से बिजली की पोल या पटरी के किनारे स्थित पेड़ पौधे के सापेक्ष अपनी स्थिति बदलती रहती है। आप लोग ट्रेन में चढ़े होंगे, पेड़ पौधा वहीं रहता है लेकिन ट्रेन आगे जाते रहता है, बढ़ते रहता है। या आप लोग मोटरसाइकिल पर चढ़े होंगे, साइकिल चलाते हुए देखे होंगे कि कोई पुल आ गया, कोई वृक्ष आ गया तो वहीं रहता है, लेकिन साइकिल आगे बढ़ जाता है, यानी कि साइकिल क्या हो गया, एक मौसम हो गया, मौसम स्थिति में हो गया। समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट चीज देखते हैं, विराम यानी कि रेस्ट। यहाँ पर रेस्ट का मतलब क्या, स्थिर अवस्था में हो, यहाँ पर स्थान नहीं बदलती हो, यानी कि जो वस्तु जहाँ हो वहीं रहे, यानी कि रेस्ट के अवस्था में रहे, उसे हम विराम कहेंगे। समय के साथ स्थिर वस्तु के सापेक्ष स्थिति नहीं बदलने पर उसी विराम अवस्था में कही जाती है, पहले ही बता चुके। रेस्ट मतलब विराम, यानी कि जो स्थिति नहीं बदलता हो उसे ही हम लोग क्या कहेंगे, विराम अवस्था में कहेंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर देखिए डिस्टेंस किसे कहते हैं, दूरी। वस्तु द्वारा किसी समय अंतराल में तय किए गए मार्ग की संपूर्ण लंबाई को दूरी कहते हैं। किसी वस्तु द्वारा यहाँ पर अगर ये लंबाई है, इसको अगर तय कर दिया, ए पॉइंट से लेकर के बी पॉइंट पर चला गया, तो यही क्या हो गया, इसके बीच की जो लंबाई इसी को क्या कहेंगे, दूरी कहेंगे। अब यहाँ पर दूरी के लिए पॉइंट याद रखना है, दूरी एक अदिश राशि है और इसे सदैव धनात्मक होते हैं। यह क्या होते हैं, सदैव धनात्मक होते हैं। मान लेते हैं कि हम यहाँ से कुछ दूरी तय किए तो क्या कहते हैं कि पाँच किलोमीटर दूरी तय किए होंगे, दस किलोमीटर दूरी तय किए होंगे, कुछ दूरी तय किए तो इसका हमेशा जो मान होता है, वैल्यू होता है, वह क्या हो गया, हमेशा धनात्मक होते हैं, ऋणात्मक नहीं होते हैं, हमेशा पॉजिटिव होते हैं। तो ये दो पॉइंट यहाँ से कवर करना है दूरी के बारे में। दूरी एक अदिश राशि है और इसका वैल्यू जो होता है सदैव होता है धनात्मक होता है। अब चलिए हम लोग डिस्प्लेसमेंट के बारे में जान लेते हैं। विस्थापन क्या है, विस्थापन से बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वस्तु की अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। वस्तु की अंतिम स्थिति तथा प्रारंभिक स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को, किसको, न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। यह भी एक दूरी है लेकिन न्यूनतम दूरी होना चाहिए। हम एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको हम बताएंगे। मान लेते हैं कि ये एक आपको एक वर्गाकार प्लॉट है, ठीक है, एक वर्गाकार प्लॉट है, इस पे यहाँ पर चार पॉइंट है, ए बी सी डी, ये हो गया। अब इसमें आप लोग को विस्थापन अगर पूछेगा, अगर मान लेते हैं कि हम ए, ए पॉइंट से लेकर के हमको यहाँ पर क्या करना है कि सी पॉइंट पर पहुँचना है, ए पॉइंट पर सी पॉइंट पर, आप लोग देखते रहिएगा। तो यहाँ पर दो तरीका से पहुँच सकते हैं, एक ऐसे अगर यहाँ से शुरू करेंगे तो बी होकर सी पर पहुँचेंगे, और दूसरी हम यहाँ पर क्या करेंगे, ए से डायरेक्ट शुरू करेंगे और सी पर पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पर देखना है कि न्यूनतम किधर से हुआ, नज़दीक किधर से हुआ। तो ए से डायरेक्ट अगर हम लोग सी पर पहुँचेंगे तो इधर से नज़दीक होगा, तो यही ए और सी क्या हो गया, एक विस्थापन हो गया। लेकिन अगर इधर से चलेंगे, इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट से होकर इधर से इधर से चलेंगे, तो यह क्या हो गया, दूरी ज़्यादा तय करना पड़ेगा, तो यह विस्थापन नहीं हुआ। कह रहा है कि न्यूनतम दूरी होना चाहिए, तो न्यूनतम दूरी क्या होगा, ए से लेकर के डायरेक्ट यहाँ पर सी तक पहुँचेंगे तो यह क्या होगा, एक विस्थापन हो गया, न्यूनतम दूरी हो गया। तो इसी हम ए सी को क्या कहेंगे, एक विस्थापन कहेंगे, डिस्प्लेसमेंट कहेंगे। आप लोग समझ गए होंगे। उसी तरह से अगर मान लेते हैं कि एक रेक्टेंगुलर ज़मीन है, रेक्टेंगुलर प्लॉट है, इसका नाम ए बी और सी है। अगर कोई व्यक्ति बोल दे कि हम ए पॉइंट से लेकर के सी पॉइंट पर पहुंचना है, तो पहुंचने का दो तरीका हो सकता है। एक ए से लेकर के सी तक ऐसे यहाँ पर इस तरह से इस तरह से यहाँ पर हम पहुँचेंगे। एक ये तरीका हो सकता है ए से लेकर के डायरेक्ट हम यहाँ पर सी पर पहुँचेंगे। तो ए से लेकर के डायरेक्ट यहाँ पर अगर हम लोग सी पर पहुँचेंगे तो यहाँ पर न्यूनतम होगा, नज़दीक होगा, तो यही हो गया ए सी, इसका क्या हो गया, एक विस्थापन हो गया। तो समझ गए होंगे, जो नज़दीक की दूरी हो, जहाँ से नज़दीक हो वो चीज़ को हम लोग अगर मापते हैं तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, विस्थापन कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। अब डिस्प्लेसमेंट के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि डिस्प्लेसमेंट एक सदिश राशि है, क्योंकि इसमें दिशा और परिमाण दोनों होते हैं, तो यह एक सदिश राशि हो गया। इसमें परिमाण एवं दिशा दोनों होते हैं। विस्थापन का मान धनात्मक ऋणात्मक कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर दो पॉइंट याद रखिएगा, विस्थापन एक सदिश राशि हो गया, विस्थापन का जो मान होता है धनात्मक भी हो सकता है यानी कि पॉजिटिव भी हो सकता है और निगेटिव भी हो सकता है। तो बिल्कुल रूप से यहाँ पर याद रखेंगे विस्थापन का वैल्यू पॉजिटिव और निगेटिव दोनों हो सकते हैं और यह एक सदिश राशि है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि विस्थापन कौन सी राशि है, तो विस्थापन एक सदिश राशि है, फटाफट लगा देंगे। पूछेगा कि दूरी कौन सी राशि है, तो दूरी एक अदिश राशि है, यहाँ तो फटाफट अदिश पर क्लिक करेंगे। बिल्कुल रूप से पूछा जाता है ये सारे क्वेश्चन। आगे हम लोग देखेंगे चाल के बारे में, स्पीड क्या है। कोई वस्तु इकाई समय में जितनी दूरी तय करे उसके उसकी चाल कहते हैं। यानी कि जब कोई वस्तु कुछ समय में जितनी दूरी तय करता है, जितनी डिस्टेंस तय करता है, उसे ही उसकी क्या कहते हैं हम लोग, स्पीड कहते हैं, चाल कहते हैं। ठीक है, चाल क्या है, एक अदिश राशि है और इसका एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकेंड होता है। इसका एसआई मात्रक क्या होगा, मीटर प्रति सेकेंड। दोनों पॉइंट याद रखिएगा, स्पीड का एक सदी अदिश राशि है और इसका एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकेंड होता है। अब बात करेंगे यहाँ पर वेलोसिटी, वेग क्या है। कोई वस्तु इकाई समय में किसी निश्चित दिशा में कितनी दूरी तय करती है, यानी जितनी विस्थापित होती है उसे वस्तु का वेग कहते हैं। वेग के बारे में बस ये इंपॉर्टेंट पॉइंट सब याद रखना है, डेफिनेशन उतना वैल्यूबल नहीं होता है। यानी कि वेग के बारे में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट, वेग एक सदिश राशि है, एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड है और इसका मान धनात्मक ऋणात्मक कुछ भी हो सकता है। वही चीज़ है कि वेग क्या हो गया, एक सदिश राशि है, एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड हो गया, वैल्यू इसका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है।
अगला मेरा पॉइंट है कि औसत चाल। औसत चाल यानी कि एवरेज स्पीड क्या कहते हैं? किसी वस्तु की औसत चाल उस वस्तु द्वारा चली गई कुल दूरी तथा उसके समय अंतराल के अनुपात को औसत चाल कहते हैं। यहाँ पर समझना होगा कि कोई वस्तु द्वारा चला गया कुल दूरी मान लेते हैं कि 10 किलोमीटर है और उसके सापेक्ष मान लेते हैं कि ये दूरी 2 घंटा में तय किया, तो इसके दूरी के और समय के अनुपात को हम लोग कर दिए तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे, औसत चाल कहेंगे। तो औसत चाल समझ गए, उसके द्वारा चली गई कुल दूरी और उसके सापेक्ष में जो समय लगा उसके अनुपात निकाल लेंगे तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे, औसत चाल कहेंगे। औसत चाल के लिए आप लोग को दो क्वेश्चन बार बार आएंगे, दोनों नोट याद रखिएगा। नोट यानी कि इंपॉर्टेंट पॉइंट। पॉइंट नंबर एक, यदि कोई वस्तु किसी दूरी को we one चाल से तय करती है उसके बाद उतनी ही दूरी we to चाल से तय करती है तो संपूर्ण यात्रा में उसकी औसत चाल क्या होगा। यानी कि कहने का मतलब मेरा ये है कि मान लेते हैं यहाँ पर ए और ए से बी तक यहाँ पर दूरी तय करना है, ठीक है। तो कोई व्यक्ति, कोई वस्तु है, क्या किया कि ए पॉइंट से चला और सी पॉइंट तक, अ, we one चाल से चला और यहाँ से फिर सी पॉइंट के बाद से बी पॉइंट तक we to चाल से चला, यानी कि यहाँ तक एक समान चाल था और फिर यहाँ के बाद यहाँ पर दूसरा समान चाल हो गया। मान लेते हैं कि यहाँ से यहाँ तक 4 किलोमीटर घंटा प्रति से चला स्पीड से और सी से बी तक 5 के स्पीड से चला, तो दोनों का चाल अलग अलग हो गया। इस स्थिति में औसत चाल निकालने के लिए क्या करेंगे, फॉर्मूला बन जाता है टू we one गुने we to बट्टा V one plus V two. ये फॉर्मूला सिर्फ अब आप लोग याद रखिए, आगे जब हम न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे तो आप लोग को आसानी से वहाँ पर समझ में आ जाएगा। उसी तरह से यहाँ पर पॉइंट टू है कि जब कोई वस्तु भिन्न भिन्न चालों से समान समय तक चलती है तो उसके लिए जो औसत चाल होता है V one plus V two बटा टू, यानी कि V one plus V two बटा टू इसका औसत चाल हो गया। बस आप लोग फॉर्मूला याद रखिए, आगे आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। अब त्वरण क्या है, त्वरण तो किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को उस वस्तु को त्वरण कहते हैं। वेलोसिटी हम लोग ऊपर ही देखें तो यानी कि वेग में जब परिवर्तन का कोई चर्चा होता है, किसी वस्तु को जब वेग में परिवर्तन होता है तो उसी को दर को क्या कहेंगे, त्वरण कहेंगे। बस त्वरण के बारे में ये पॉइंट याद रखिए। त्वरण को ए से सूचित किया जाता है, छोटा ए, बड़ा ए नहीं, छोटा ए याद रखिएगा। इसका एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है, मीटर प्रति वर्ग सेकंड होता है, मीटर प्रति वर्ग सेकंड होता है। एसआई मात्रक बहुत बार पूछा जाता है। और यह एक सदिश राशि है, इसका मान धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। तो याद यहाँ पर तीन चार पॉइंट हो गया। ए से सूचित करते हैं, एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो गया, यह सदिश राशि हो गया, इसका मान धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होता है। तो यहाँ पर चार पॉइंट याद रखेंगे त्वरण के बारे में। अब हम क्या करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बताते हैं जो आपको जी पर याद रखना है, क्योंकि न्यूमेरिकल इस पर बार बार पूछे जाते हैं। जैसे कि v बराबर u plus A T, A बराबर v माइनस you बटा टी, ए बराबर v माइनस you बटा टी, वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. आप लोग बस फार्मूला जी पर याद रखिए, एस बराबर U T plus half A T square. उसके बाद एक और फार्मूला है वी एस बराबर U plus half A two N minus one. तो ये सारे फार्मूला अब आप लोग याद रखेंगे। यहाँ पर आप लोग कहते होंगे कि भी क्या है, यू क्या है, ए क्या है, टी क्या है, हम सारे के बारे में जानकारी दे देते हैं। भी मतलब प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग शुरुआत में जो होता है वेलोसिटी प्रारंभिक वेग, उससे हम लोग भी कहेंगे। यू मतलब अंतिम वेग, यू मतलब क्या हो गया कि अंतिम लास्ट वेलोसिटी, ए मतलब त्वरण, अभी तुरंत बताए, ए मतलब त्वरण और टी मतलब टाइम मतलब समय। आप लोग समझ गए होंगे। फिर से बता देते हैं, भी का मतलब हो गया यहाँ पर, सॉरी भी का मतलब शुरुआती वेग, प्रारंभिक वेग, यहाँ पर याद रखिएगा प्रारंभिक वेग। उसके बाद अगर यहाँ पर यू की बात करेंगे तो अंतिम वेग याद रखिएगा, अंतिम वेलोसिटी, अंतिम वेग, और ए का मतलब यहाँ पर त्वरण याद रखिएगा, फिर से देख लीजिए त्वरण अभी तुरंत बताए भी, और टी का मतलब यहाँ पर टाइम हो गया यानी कि समय याद रखिएगा। तो यहाँ पर इसी को सारे चीज़ दिया हुआ है, इस फार्मूला को बस आप लोग याद रखिएगा। बहुत जगह क्या होता है कि आपको अंतिम वेग दे देगा, प्रारंभिक वेग दे देगा, समय दे देगा और त्वरण निकालने के लिए बोलेगा, तो फटाफट ये फार्मूला लगाएंगे और त्वरण वहाँ से निकाल लेंगे। उसी तरह से अंतिम वेग निकालने के लिए के या प्रारंभिक वेग निकालने के लिए के ये फार्मूला निकाल लेंगे। तो ये सारे फार्मूला अब आप लोग याद रखिएगा। एक और पॉइंट कवर करते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि वृत्तीय गति क्या है। जब कोई वस्तु किसी वृत्तीय मार्ग पर गति करती हो तो उसकी गति को वृत्तीय गति कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक ले लेते हैं सर्कुलर, इस सर्कुलर, अ, रास्ता पर अगर कोई गाड़ी यहाँ पर अपना यात्रा कर रही है, दूरी तय कर रही है, तो ये वृत्तीय मार्ग पर चल रही है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वृत्तीय गति कहते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि आप लोग देखे होंगे कि गोलंबर आ गया, रोड पे चलते चलते गोलंबर आ गया, तो इस साइड से गाड़ी चलते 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 इधर से आप लोग को मुड़ना है, इधर तरफ चलना है, यहाँ तरफ रोड बना हुआ, इधर से आया और आप लोग को इधर चलना है, तो क्या हो गया, गोल वृत्तीय मार्ग पर चल रही है। तो वृत्तीय मार्ग पर जो वस्तु चल रही है उसी को हम लोग क्या कहेंगे, इधर चलते चलते इधर चल जाते हैं, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वृत्तीय गति कहते हैं। तो जो वृत्तीय मार्ग पर चले, सर्कुलर, अ, मार्ग होता है, उस पर जो गति होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, वृत्तीय गति कहते हैं। तो फ्रेंड आज की वीडियो के माध्यम से इतना ही पॉइंट कवर किए, इस सारे पॉइंट को अच्छी तरह से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग फिर इसके बारे में अच्छी तरह से और जानकारी देंगे और नेक्स्ट क्लास लेकर आएंगे। कोई डाउट रह गया होगा तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा और फटाफट रेगुलर शाम सात बजे जुड़ जाइएगा। आप लोग को नेक्स्ट वीडियो कल फिर मिल जाएंगे। मिलेंगे अगला वीडियो में, देखते रहिए medical jobs channel. Thank you.